हलो दोस्तों तो आज हम आपको बताएंगे कि मीटर से किलो मीटर में कैसे चैंज करोगे और किलो मीटर से मीटर में कैसे चैंज करते हैं तो चलिए देख लेते हैं एक किलो मीटर में होता है एक हजार मीटर एक किलो मीटर बराबर जो होगा वो होगा एक हजार मीटर के और एक मीटर बराबर जो होगा वो होगा एक बटे एक हजार किलो मीटर ठीक है यहां पर समझना है मीटर से किलो मीटर में मीटर से किलो मीटर म हमें क्या करना होगा 1000 से भाग देना होता है ठीक है जब भाग देंगे हम इस्में तो 0.0 0.53 मीटर हो जाएगा फिरसे समझ लो यदे मीटर से किलो मीटर में चैंज करोगे तो 1000 का भाग देना होगा क्यों? क्यों कि 1 मीटर बरावर एक बटे 1000 km होता है अब इधर आजाईए इधर दिया है 1 km यानि km से मीटर में बदलना है मुझे तो ये 5 km दिया है और इस 5 km को ये मीटर में चैंज करोगे तो हमें 1000 से गुणा करना होता है तो 5 गुणा 1000 बराबर 5000 ये कितना आगया? मीटर आगया ये सौरी ये मीटर नहीं होगा याँ पर ये किलो मीटर हो जाएगा ठीके? ये किलो मीटर में ही तो पूछा है मीटर से किलो मीटर में चैंज करवाया है तो ये किलो मीटर हो जाएगा और ये हो जाएगा मीटर क्यों? क्योंकि एक किलो मीटर में 1000 मीटर होते हैं और एक मीटर में एक बट्टे 1000 किलो मीटर होते हैं तो बस आज के लिए इतना ही